दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं विज्ञान के मोस्ट इम्पोर्टेंट 27 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को ध्यान से पूरा एंड तक देखिएगा, एज अ टेस्ट लगाइए और देखिए कि 27 में से आप लोग कितने सही कर पा रहे हैं। दोपहर में दो बजे हर रोज़ दोस्तों नए टॉपिक पर मैं आपको 25 से 30, 35, 40 क्वेश्चन कवर कराता हूं only top study YouTube channel पर, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देख लिया करें। मनुष्य के जीवन में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं, ये आप लोगों के लिए टेस्ट क्वेश्चन है। इसका आंसर फटाफट कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और पहला क्वेश्चन है, मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहते हैं? दोस्तों मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहते हैं, फटाफट आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा पलीहा को। पलीहा यानी कि इसे इंग्लिश में बोलते हैं स्प्लीन, तो ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र क्या होता है? प्यारे दोस्तों मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र क्या होता है, तो सही उत्तर रहेगा सेरेब्रम, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मस्तिष्क का वेट कई बार पूछा जाता है, तो फटाफट बताइए मस्तिष्क का वेट कितना होता है दोस्तों। तो मस्तिष्क का भार होता है 1300 से 1400 ग्राम के बीच में। अब जो भी आपको ऑप्शन मिल जाए, वैसे सबसे ज़्यादा जो ऑप्शन मिलता है वो मिलता है 1350, ठीक है, तो राइट आंसर आपका 1350 हो जाएगा। बट कई बार 1300 से 1400 के बीच में कोई भी ऑप्शन होगा आप राइट आंसर लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक होता है? हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक होता है मेरे प्यारे दोस्तों? तो सही आंसर रहेगा आरबीसी, रेड ब्लड सेल्स का, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, मनुष्य के शरीर में टिबिया नामक हड्डी कहाँ होती है? तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा टांग में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर ए हो जाएगा प्यारे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फाइव है, दूध में कौन सा विटामिन पाया जाता है? दूध में कौन सा विटामिन पाया जाता है? पांचवें क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? देखिए प्यारे दोस्तों दूध में विटामिन पाया जाता है कैसीन। कौन सा? कैसीन। पांचवें क्वेश्चन का सही आंसर सी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है।
अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF को ले सकते हैं। मात्र एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मानव शरीर में पेसमेकर का संबंध किससे है? मानव शरीर में पेसमेकर का संबंध मेरे प्यारे दोस्तों किससे है? तो छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हृदय से है, यानी कि डी सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, आ, पिनियल, पिनियल ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? दोस्तों ये ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा मस्तिष्क में, यानी कि सी सही उत्तर रहेगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर। आठवां क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? आप खुद भी ट्राई कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइए, और क्या स्कोर रहेगा पूरी वीडियो के एंड में बताना, ठीक है। खुद भी ट्राई कर रहे हैं तो आंसर जरूर बताइए। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर प्यारे दोस्तों सही उत्तर रहेगा आ, लार में पाया जाता है दोस्तों टायलिन, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, सफ़ेद रक्त कण यानी कि वाइट ब्लड सेल्स का मुख्य कार्य क्या है? प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रोग प्रतिरोध क्षमता धारण करना, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दसवां क्वेश्चन है, किस विटामिन को हार्मोन कहा जाता है? किस विटामिन को हार्मोन कहा जाता है? देखिए इसी विटामिन को एक नाम और मैं बताता हूँ, सनशाइन विटामिन। तो ये आप बिल्कुल अब आंसर लगा देंगे विटामिन डी, ठीक है, राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। कैल्सीफेरोल भी कहते हैं, तो ये भी नोट कर सकते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है? ध्यान से सुनिएगा, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने में, ठीक है, कितना समय लगता है? देखिए एक मिनट में जो हमारा दिल है वो बहत्तर बार धड़कता है, यानी कि एक आ, मिनट में साठ सेकंड होते हैं, तो मतलब ज़ीरो पॉइंट वन सेकंड से भी कम समय में धड़कता है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो सारे ऑप्शंस गलत हो गए, राइट आंसर क्या होगा? ए हो जाएगा। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों ए रहेगा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। हमारे हृदय में चार चैम्बर होते हैं, ये भी नोट कर सकते हैं।
बारहवां क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, कि मानव शरीर में, सॉरी, मनुष्य के जीवन में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं। तो आप सभी ने आंसर किया होगा, जिन्होंने नहीं किया एक बार और कर लीजिए, आंसर बताने वाला हूँ मैं। सही आंसर रहेगा दोस्तों, मनुष्य के जीवन में जो 20 दांत होते हैं वो दो बार विकसित होते हैं, ठीक है, यानी कि 20 दांत ऐसे होते हैं हमारे जो टूटेंगे फिर आएंगे। बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? मानव शरीर की दोस्तों सबसे लंबी हड्डी है फीमर। कौन सी? फीमर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सोते समय मनुष्य के रक्त दाब में क्या परिवर्तन होता है? तो देखिए, सोते समय मनुष्य के रक्त दाब में परिवर्तन होता है दोस्तों, ठीक है। क्या होता है, बढ़ता है, घटता है, या कोई फर्क नहीं पड़ता है, या कभी घटता है या कभी ज़्यादा होता है कभी कम होता है, क्या होता है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों घटता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मानव शरीर का फेफड़ा किससे ढका होता है? मानव शरीर का दोस्तों फेफड़ा किससे ढका होता है? देखिए, इसको कहते हैं प्लूरा, प्लूरा से, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। सिक्सटीन है, मनुष्य के लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? ये शायद हमारा रिपीट हो गया है क्वेश्चन, कोई बात नहीं, टाइलिन हो जाएगा राइट आंसर। सत्रहवां क्वेश्चन है, लार किसके पाचन में सहायक होती है? ये बताइए, लार किसके पाचन में सहायक होती है? सही आंसर रहेगा स्टार्च के। सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। सफ़ेद रक्त कण यानी कि व्हाइट ब्लड सेल का मुख्य कार्य है, ये कैसे रिपीट हो गया, रोग प्रतिरोध क्षमता धारण करना। किस विटामिन को हार्मोन कहा जाता है? विटामिन डी। ये हमारे दो तीन क्वेश्चन रिपीट हो गए। मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है दोस्तों, ये बताइए। ये बीच में दो क्वेश्चन रिपीट हो गए थे दोस्तों। मानव की पाचन नली लगभग कितनी लंबी होती है? तो सही आंसर रहेगा दोस्तों, बिल्कुल सही उत्तर है आपका बीस, सॉरी बत्तीस। तो मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? बत्तीस फीट लंबी होती है दोस्तों। डी राइट आंसर रहेगा। मानव शरीर के किस ग्रंथि का मास्टर ग्रंथि कहते हैं?
मानव शरीर के किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? तो राइट आंसर रहेगा पीयूष ग्रंथि को। इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। ठीक है, बाईसवां क्वेश्चन है, बच्चे के लिंग का निर्धारण किसके गुणसूत्र से होता है? तो बच्चे के लिंग का निर्धारण दोस्तों पिता के गुणसूत्र से होता है, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर रहेगा दोस्तों दैट इज बी. मानव शरीर का पाचन का अधिकांश भाग कहाँ पर संपन्न होता है? तो सही आंसर रहेगा दोस्तों स्मॉल इंटेस्टाइन में, यानी कि छोटी आंत में। ठीक है, छोटी आंत में, यानी कि तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, मूत्र का रंग पीला किसकी मौजूदगी के कारण होता है? मूत्र का रंग पीला दोस्तों किसकी मौजूदगी के कारण होता है? राइट आंसर रहेगा यूरोक्रोम के कारण, यानी कि चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है, मनुष्य के रक्त में कौन सा धातु पाया जाता है? मनुष्य के रक्त में कौन सा धातु पाया जाता है? पच्चीसवां क्वेश्चन दोस्तों सही आंसर रहेगा लोहा, यानी कि D is the right answer. Question number छब्बीस है, मानव शरीर में लाल रक्त का निर्माण कहाँ होता है? मानव शरीर में लाल रक्त का निर्माण कहाँ होता है? छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों अस्थि मज्जा में। कहाँ पर होता है? अस्थि मज्जा, यानी कि छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। सत्ताईसवां है, मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र है। बुद्धि का केंद्र पूछा जा रहा है तो सही आंसर रहेगा सेरेब्रम, यानी कि B right, B right answer नहीं, यहाँ पे सी होना चाहिए, सी राइट आंसर रहेगा। अब प्यारे दोस्तों ये थे सत्ताईस क्वेश्चन, ठीक है, इनमें से आप लोगों ने कितने सही किए हैं कमेंट बॉक्स में फटाफट अपना स्कोर बताइए। मानव शरीर में पेसमेकर का संबंध किससे है, ये आप लोगों के लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। अगर आप लोगों ने अभी तक मास्टर PDF नहीं ली है तो मात्र एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको पसंद आया है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।